दोस्तों, आज हम जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि शुगर क्या होता है, यानी कि डायबिटीज़ क्या होता है, और साथ ही इसके बारे में जानेंगे कि ये क्यों होता है और इससे होने वाली कुछ रीजन। और दोस्तों हाँ, आपके लिए इस वीडियो के एंड में एक नॉलेज पैकेट है, तो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विकास कुमार, आप देख रहे हैं फार्मेसी दुनिया। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि हेल्थ से रिलेटेड मैं वीडियो बनाता रहता हूँ। दोस्तों, शुगर, इसे diabetes mellitus या फिर मधुमेह भी कहा जाता है। दोस्तों, इसमें क्या होता है, जब हमारे ब्लड में जब शुगर की मात्रा बढ़ जाती है, यानी कि ग्लूकोज़ की मात्रा बढ़ जाती है एक नॉर्मल मात्रा से, तो हम उसे डायबिटीज़ बोलते हैं। दोस्तों, चलिए अब हम यहाँ पे जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पे ब्लड ग्लूकोज लेवल हमारे बॉडी में कितना होना चाहिए ताकि हम ये जान सकें कि हमें डायबिटीज़ है या नहीं। दोस्तों, यहाँ पर ब्लड ग्लूकोज लेवल को नापा जाता है दो बार। एक बार होता है खाना खाने से पहले नापा जाता है दोस्तों, एक बार खाना खाने के बाद नापा जाता है। जब हमारे बॉडी में यानी कि ब्लड में ग्लूकोज लेवल की मात्रा 70 से 100 के बीच में खाना खाने से पहले रहता है या फिर 101 से 40 के बीच में खाना खाने के बाद रहता है, तो इसको हम नॉर्मल ब्लड ग्लूकोज लेवल कहते हैं। दोस्तों, जब हमारे बॉडी में 100 से 125 के बीच में खाना खाने से पहले रहता है ग्लूकोज लेवल, या फिर 141 से लेकर 200 के बीच में रहता है ग्लूकोज लेवल, तो इसे हम प्री डायबिटिक कहते हैं। और दोस्तों, अगर हमारे शरीर में 125 से ऊपर खाना खाने से पहले या फिर 200 से ऊपर खाना खाने के बाद रहता है, तो हम उसे पर्सन को डायबिटीज़ पर्सन कंसिडर करते हैं। दोस्तों, चलिए अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि हमारे शरीर में ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से हमारे बॉडी का ग्लूकोज लेवल बढ़ जाता है, जिससे हमें डायबिटीज़ हो जाती है। दोस्तों, यहाँ पर क्या होता है कि हमारे शरीर में एक ग्लैंड है जिसको बोला जाता है पैनक्रियाज। उसमें मेनली तीन प्रकार के सेल्स होते हैं, और भी होते हैं, पर डायबिटीज़ से रिलेटेड तीन ही कंसिडर करते हैं। इसमें होता है दोस्तों अल्फा सेल, बीटा सेल और डेल्टा सेल। दोस्तों, यहाँ पे अल्फा सेल क्या करता है, एक ग्लूकागोन नाम का एक बायोकेमिकल्स या फिर हार्मोन्स प्रोड्यूस करता है। ये क्या करता है, जब हमारे बॉडी में ग्लाइकोजन यानी कि ग्लाइकोजन के फॉर्म में जो हमारे को एनर्जी स्टोर रहता है ग्लूकोज के फॉर्म में लीवर पर, उसको ये डिग्रेड करके हमारे पूरे बॉडी में फैलाता है ताकि हमें एनर्जी मिल जाए जब हम खाना नहीं खा रहे होते तब के लिए। दोस्तों, दूसरे नंबर पे आता है बीटा सेल। दोस्तों, बीटा सेल क्या करता है, ये इंसुलिन को सिक्रेट करता है, यानी कि इंसुलिन प्रोड्यूस करता है। दोस्तों, इसमें क्या होता है, जब ये इंसुलिन क्या करता है, जब हमारे बॉडी में ग्लूकोज लेवल होता है उसको ग्लूकोज को हमारे सेल्स में ले जाने में हेल्प करता है और साथ ही ग्लूकोज को बाइंड करके ग्लाइकोजन के फॉर्म में लीवर में स्टोर करता है ताकि हम जब खाना नहीं खाते तब के लिए वो एक एनर्जी सोर्स के फॉर्म में वहाँ पे स्टोर रहे। दोस्तों, तीसरा आता है सोमैटोस्टेटिन, जो कि डेल्टा सेल को डेल्टा सेल सिक्रेट करता है। दोस्तों, इसमें क्या होता है, जो हमारे बॉडी में जो अल्फा सेल्स और जो बीटा सेल से प्रोड्यूस किया गया केमिकल जिसे बोलते हैं ग्लाइको ग्लूकागोन और इंसुलिन, इसको ये कंट्रोल करता है। इसको अगर ये ज़्यादा ना प्रोड्यूस हो, इस पर ये कंट्रोल करने की कोशिश करता है।
दोस्तों, अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये diabetes mellitus कितने प्रकार का होता है। दोस्तों, ये मेनली तीन टाइप्स के होते हैं। पहला होता है टाइप वन, टाइप टू और गेस्टेशनल diabetes mellitus. दोस्तों, पहले बात करते हैं टाइप वन की। दोस्तों, टाइप वन diabetes mellitus में क्या होता है, ये ज़्यादातर बच्चों को होता है। इसे ऑटो इम्यून डिसऑर्डर भी कहा जाता है। दोस्तों, इसके पीछे रीज़न ये होता है कि जब हमारे बॉडी में जो इम्यूनिटी होती है, इम्यूनिटी क्या करती है, हमारे बीटा सेल्स को डैमेज करने लग जाती है। तो इसमें क्या होता है कि जो बीटा सेल डैमेज होते हैं तो इंसुलिन की मात्रा जो होता है प्रोडक्शन वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से ग्लूकोज लेवल हमारे बॉडी में बढ़ जाता है, ब्लड में बढ़ जाता है, जिससे हमें डायबिटीज़ हो जाता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं टाइप टू की। टाइप टू में क्या होता है दोस्तों, इसमें जो हमारा इंसुलिन होता है वो पैनक्रियाज से इंसुलिन पर्याप्त मात्रा में प्रोड्यूस होता है, पर यहाँ पे दोस्तों क्या आ जाती है कि हमारा जो सेल्स होता है, जो इंसुलिन होता है वो इनसेंसिटिव हो जाता है, यानी कि वो पहचान नहीं पाता है ग्लूकोज को कैसे ले जाना है, वो इनसेंसिटिविटी दिखाने लगती है, इसकी वजह से लोगों को डायबिटीज़ हो जाता है। दोस्तों, अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि इसमें से ज़्यादा मात्रा में किसका है। दोस्तों, जो पहला वाला है यानी कि type one, type one only ten percent people में होता है और जो टाइप टू है वो ninety percent people of diabetes affected में पाया जाता है। दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग जो टाइप टू के पेशेंट है वो, वो 422 मिलियन है। तो दोस्तों, ये बहुत गंभीर समस्या है, इसलिए हमें अपने सेहत का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, अब हम बात करते हैं जेस्टेशनल गेस्टेशनल diabetes mellitus के बारे में। गेस्टेशनल diabetes mellitus में क्या होता है, जब कोई वुमेन प्रेग्नेंट होती है तो उस केस में क्या होता है, उसका फैट बढ़ता है, यानी कि बॉडी वेट बढ़ता है, जिसकी वजह से उसको डायबिटीज़ हो जाता है। ये टेम्परेरी होता है दोस्तों, ये बाद में ठीक भी हो जाता है। तो दोस्तों, ये रहा diabetes mellitus के कुछ टाइप। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि diabetes mellitus होता क्यों है। दोस्तों, पहला जो आता है ये ओबीज़ के कारण होता है। अगर हम आ, मतलब हेल्दी नहीं रहते हैं, मोटापा रहता है हमें, तो उस तरीके से हो जाता है। इसमें क्या होता है कि मोटापा होने की वजह से हमारे जो मांसपेशियाँ वो बढ़ जाती है, जो एडिपोज टिश्यू होता है यानी कि फैट्स वगैरह होता है वो हमारे बॉडी में बढ़ जाता है, जिसकी वजह से हमारे इंसुलिन को बहुत ज़्यादा मतलब प्रोड्यूस करने की ज़रूरत पड़ती है ताकि ग्लूकोज को हर एक स्पेसिफिक सेल तक पहुंचा सके। दोस्तों, दूसरा होता है कि अगर हम सही से डाइट ना ले रहा हूँ, डाइट नहीं ले रहे हो इन द सेंस जैसे जंक फूड वगैरह ले रहे हो, तो उस कंडीशन में भी हमारे बॉडी में sugar होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और दोस्तों, तीसरा होता है कि हम एक्सरसाइज नहीं करते हैं, तो हमारी जो सेल्स सेल्स होती है, जो उनकी एक्टिविटी होती है वो कम हो जाती है। दोस्तों, चलिए अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये diabetes mellitus होने से हमारे शरीर में कौन-कौन सी बीमारियां हो सकती है और होता क्या है, और हमें ये पता कैसे चलेगा कि हमें sugar है या नहीं। दोस्तों, सबसे पहले हमें क्या होगा कि हमें पॉलीयूरिया होगा, जिसका मतलब होता है कि हमारा यूरिनेशन बहुत ज़्यादा होगा। दोस्तों, दूसरे नंबर पे क्या होगा कि हमें बहुत ज़्यादा प्यास लगेगी और दोस्तों साथ ही हमें पसीना आएगा और हमारे बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी आएंगी और साथ में दोस्तों हमारे किडनी, लीवर जैसे ये जो वाइटल ऑर्गन होते हैं, ये भी धीरे धीरे डैमेज होने लगते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर जैसे डायबिटीज़ वाले पेशेंट को क्या होता है, कोशिश किया जाता है कि उन्हें पाँव वगैरह में कहीं चोट ना लगे, क्योंकि जब चोट लग जाता है ना तो वो उनकी जो हीलिंग होती है, यानी कि जो घाव बना रहता है उसकी हीलिंग ना बहुत मतलब ना के बराबर हो जाती है। इसलिए कई बार क्या होता है, इन्फेक्शन फैलते फैलते डॉक्टर्स को उनके लेग्स या फिर लिम्स जहाँ पे इन्फेक्शन होता है उसको काटना भी पड़ जाता है, क्योंकि वो हीलिंग प्रॉपर्टी ख़त्म हो जाती है शुगर की वजह से। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आखिर इस शुगर से हम बचे कैसे हैं, हम अपने लिए क्या प्रिकॉशंस ले सकते हैं अपने हेल्दी लाइफ में ताकि हम हमें फ्यूचर में कभी शुगर ना हो। दोस्तों सबसे पहले हम हमें अगर कुछ लगता है कि हमें शुगर जैसा कुछ सिम्टम्स आ रहे हैं, ज़्यादा पेशाब लग रहा है, ज़्यादा पसीना आ रहा है, ज़्यादा प्यास लग रहा है, या फिर आंखों से धुंधलापन नज़र आने लग रहा है, तो हमें सबसे पहले ग्लूकोज लेवल टेस्ट करवाना चाहिए। और साथ ही दोस्तों हमें रेगुलर बेसिस पे एक्सरसाइज करना चाहिए। और हाँ, जंक फूड वगैरह जो ऑयली फैट फूड होते हैं इनसे हमें बचना चाहिए दोस्तों। और दोस्तों हम इसके लिए ये कर सकते हैं कि अगर हम ओबीज़ हैं तो हम उसको नॉर्मल होने की कोशिश करें एक्सरसाइज करके। और दोस्तों हमें हेल्दी डाइट लेना चाहिए। चलिए दोस्तों अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि आज का नॉलेज पैकेट क्या है। जी हाँ, जिसका आपको था इंतज़ार। दोस्तों आज के नॉलेज पैकेट में हम ये जानेंगे पैरासीटामोल के बारे में। आप सब जानते होंगे हाँ यार पैरासीटामोल इट्स कॉमन, हर कोई जानता है। बट दोस्तों मैं इसमें ऐसा कुछ बताऊंगा जो, जो आप ना जानते हो। उम्मीद करता हूँ कि ये आपको पसंद आएगा। दोस्तों पैरासीटामोल नॉर्मली इसको एसिटामिनोफेन के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों ये कुछ ब्रांड नेम में मिलता है जो मार्केट में इजीली अवेलेबल है, जैसे कि पैरासिप, डोलो, क्रोसिन और भी बहुत सारे ब्रांड नेम हैं इसके। दोस्तों अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर पैरासीटामोल हमारे बॉडी में आने के बाद कैसे हमारे बॉडी को आ, मतलब फीवर से या फिर पेन से रिलीफ दे देता है। ये नॉर्मली वर्क करता है हमारे ब्रेन में और स्पाइनल कॉर्ड वाले रीजन में। ये क्या करता है दोस्तों, ये कॉक्स इनहिबिटर होता है। ये पाया जाता है एन एन एस ग्रुप से, जिसका मतलब होता है non steroidal anti inflammatory drugs. दोस्तों ये एक ओ टी सी ड्रग है जो कि हम बिना प्रिस्क्रिप्शन से भी ले सकते हैं कि किसी भी केमिस्ट शॉप से। हाँ, अगर इसका जो साइड इफेक्ट होता है दोस्तों, ज़्यादातर हमें लीवर डैमेज और किडनी डैमेज के चांसेस होते हैं। इसलिए अगर आप लीवर या फिर किडनी के पेशेंट हैं तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से कंसल्ट लेकर ही ये इस मेडिसिन को लें। और साथ ही दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगी। ये आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं। और हाँ, आप अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। साथ ही मैं लेता हूँ आपसे विदा, तब तक के लिए गुड बाय।